हैलो दोस्तों, मैंने सोचा क्यों ना आज घर पर गोलगपे बनाया जाएं जिसके लिए मैंने कुछ जादा मैनत भी नहीं कर रही है मैंने मार्केट से रेडीमेट गोलगपे ले आई थी और पानिकली का मसाला ले आई थी मैंने गॉलगपो को अच्छे से तल के एक लेड्लगप में अलग से निकाल के रख लिया मैंने सचा क्यों ना मसाले के लिए चटपटा आलू बनाया जाए जिसके लिए मैंने आलू को बॉयल कर लिया था प्याज ले ली और दो हरी म्र्ची ले ली इन सब को मैंने आपस में मेश कर दिया आलू को उसमें प्यास डाल दी हरी मिर्ची डाल दी और हमारे घर के जो रोज के मसाले होते हैं वही मसाले अड़ करें कोई भी फाल्तु मसाला नहीं डाला जिसमें मैंने नमक, मिर्च, थोड़ी हींग और चटपटा चाट का मसाला बस यही सारी चीज़े अड़ करें कोई भी एक्स्ट्रा चीज नहीं डाली है और मैं इन सारे मसालों को मिलाकर हाथ से अच्छे से आलू को मैश कर लूँगी जिससे हमारा एक चटपटा सा आलू का मसाला बनके तई दयार हो जाएगा अब मैं क्या कर रही हूँ एक बोटल ली मैंने ठंडे पानी की जिसकी मैंने आधा बोटल एक कटवरी में पानी डाला उसमें मैंने क्या करा पानी परी का मसाला एड़ किया थोड़ा काला नमक भी डाला और खट्टा करने के लिए उसमें मैंने नीबू का रस भी डाला अब हमने कुछ नहीं करना है बस इसको अच्छे से चलाते रहना है जब तक कि इसमें मसाला और नीबू और नमक एड़ ना हो जाए ये लिजिए ये तो मेरे गुल्गों पर तयार भी हो गए है वाओ ये तो खाने में बड़े यम्मी लग रहे है चलो अब मैं इसको खाती हूँ बिना टाइम वेस्ट किये बाई बाई